हेलो एवरीवन गोड अफरनून आरो एरो दोजर तेस का अग्जाम ओवर हो चुका है काफी लोगों के मेसेज़ेस भी आ रहे हैं उनका उनका एक्सप्रियेंस है कि पेपर मॉडरेट था पेपर टफ था कुछ क्वेशन से तो जो काफी रेंडम थे पीवाई क्यू से हट करक इस समय खुद को बहुत जादा भटकने नहीं देना है I agree मैं मान सकता हूँ आपकी बात की पेपर बहुत टफ होगा लेकिन आपको यह बात ध्यान रखनी है कि हिंदी का पेपर कैसा आएगा आपकी दिमाग में अभी होगा कि हिंदी का पेपर कैसा आ सकता है वो सकता है कि वह भी GS की तरह tough आये या moderate आये लेकिन other easy आया लेकिन आप अगर इस मान सकता है कि पेपर बहुत tough आयेगा और कहीं ना कहीं अगर आपने जलबाजी में 4-5 question 10 question easy को भी गलत कर दिया तो आप race में पीछे हो सकते है इसलिए ध्यान रखना है कि यह जो दोड़ाई गंटे का सम है उसमें बस अपने को शांत रखते हुए काम कंपोस्ट रहते हुए धहर रखते हुए हिंदी का पेपर ठंसे करिए हिंदी का पेपर कैसा आता है वहीं के वहीं पेपर मिले के बाद में decide करिएगा कि हिंदी में आपको किस तरह से better perform करना है easy to moderate questions को गलत नहीं करना है एक च start question करने होंगे उसमें 30-35 question generally अभी तक का जो इतिहास रहा है UBPSC का RO RO को ले करके उसमें ऐसा रहा है कि 30-35 question actual में बहुत easy होते हैं उसमें आपको time नहीं लगेगा तो बाकी की questions होंगे उसमें आप प्रहसा time ले भी सकते हो like 30-40 seconds से या एक मिनट से जादा भी ले सकते हो और source knowledge के साब से अगर आपको confusion हो रहा हो कि यह वाल option होगा यह option होगा तो उसमें हमेशा एक बार paper पर लिख कर देख लीजिए पीछे की side जहां पर rough side बला होता है वहाँ पर लिख कर देख लीजिए अगर आपने अधंग से उसको पढ़ाओगा तो आपको तुरन्त याद आ जा होगे इसलिए जैसा भी paper होगया है कोई बात नहीं GS को छोड़ दो कुछ आपके हाथ में नहीं है अब यहां से लेकिन GS में गलती मत करना GS का अगर paper easy आता है तो उसमें यह target करके जाओ कि हाँ ठीक है मैं इसमें अपना best देने वाली हूँ मैं यहां से इसमें गलती नहीं कर होगा अल्दी बास पर हिंदी एक्जैम